सारे क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो गाइस चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर मैं जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सारे क्वेश्चन शानदार होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कर दीजिएगा और ऐसे ही ऑनलाइन तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हर एग्जाम की तैयारी कराई जा रही है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर इक्यासी देख लेते हैं। ये एक पूरा प्रैक्टिस सेट है, तो मैं पूरा प्रैक्टिस सेट आपको पूरा बाद में कराऊंगा। अभी यहाँ पर जो है आपका सिर्फ जीएस का पोर्शन कराने वाला हूँ। तो निम्न में से किसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए श्री आदित्य बिरला, श्री लता मंगेशकर, लालू प्रसाद यादव या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुश्री लता मंगेशकर, यानी लता मंगेशकर को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बयासी। तो यहाँ पे देख लीजिए, Ancient Nalanda university was situation situated in which state? पुरातन नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में अवस्थित है? यानी कि आपको पता हो कि जो नालंदा विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर स्थित है, वो है आपका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य बिहार, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या बिहार। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात कर लेते हैं, तिरालीस तिरासी वाला, अरुणाचल प्रदेश का भारत का एक राज्य है जो कि भारत की किस सीमा पर स्थित है? तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश का पूछा गया किस सीमा पर स्थित है, दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पश्चिमी, पूर्वोत्तर, पूर्वी पश्चिमी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पूर्वोत्तर, यानी कि जो पूर्व और उत्तर की सीमा है वहाँ पर अरुणाचल प्रदेश स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत का राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? एमटीएस के लिए देखिए ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इतना डीप में वहाँ पे नहीं पूछा जाएगा। तो भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ऑप्शन है पाँच, छः, सात। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पाँच साल। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पे बात कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पचासी, नदी भारत का सबसे लंबी नदी है, यानी कि कौन सी नदी है जो सबसे लंबी नदी है भारत की? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन है यमुना, ब्रह्मपुत्र, गंगा। तो सब सभी को पता होगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो गंगा नदी जो है भारत की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं, अगला है राष्ट्रपति महात्मा गांधी का जन्म, राष्ट्रपिता यानी कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो इसका जो ऑप्शन देख लेते हैं, जब बीस जनवरी, दो अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तासी, हवा महल का निर्माण किसने कराया था? तो हवा महल का निर्माण किसने कराया था? ऑप्शन है शाहजहाँ, अकबर, सवाई प्रताप सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल का निर्माण कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात कर लेते हैं तो देखिए इसमें पूछा गया है कि भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर गोरखपुर होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो इस क्वेश्चन है यहाँ पर गोरखपुर में कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो गोरखपुर जो है इस समय भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात कर लेते हैं, कौन शहर में विख्यात मीनाक्षी मंदिर स्थित है, यानी कि किस शहर में मीनाक्षी मंदिर स्थित है? ऑप्शन है रामेश्वरम, गुवाहाटी, मदुरई, महाबलीपुरम। तो ये क्वेश्चन अभी हाल ही में भी पूछा गया था, जो आपका यूपी मेट्रो का को पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था कि मदुरई जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मीनाक्षी जो है मंदिर वो मदुरई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, गीत सेठी का संबंध निम्न में से किस खेल से है? जो गीत सेठी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? गोल्फ, बिलियर्ड, हॉकी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से बता, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बिलियर्ड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, purity of gold is measure in, यानी कि जो सोने की शुद्धता है वो किस में मापी जाती है? क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, कैरेट में, ग्राम में, पाउंड में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैरेट, यानी कि 24 कैरेट का जो सोना होता है उसको सबसे ज़्यादा शुद्धतम रूप जो है वो माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, तो dry ice is known as, यानी कि शुष्क बर्फ को क्या कहते हैं? ऑप्शन है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठंडी बर्फ, गर्म बर्फ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सॉलिड सी ओ टू, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड जो सॉलिड होती है उसी को यहाँ पर शुष्क बर्फ कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, तो भारत में कुल कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो गाइज इसमें से कोई भी यहाँ पर आपका सही नहीं होगा, क्योंकि हाल ही में आपको पता होगा कि दो जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनका विलय एक ही में कर दिया गया है और उसका प्रस्ताव भी जो है आ, संसद से पास हो चुका है। तो गाइज इस समय की बात करते हैं तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश जो हैं अपने इंडिया में है, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश। तो आपको पता होगा कि पहले 29 थे, एक जम्मू कश्मीर टूट गया और उसके बाद दो नए केंद्र शासित प्रदेश बने और उसके बाद एक केंद्र शासित प्रदेश को दूसरे केंद्र शासित प्रदेश में विलय कर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर जो इस समय है वो हो जाएगा 28 और 8 केंद्र शासित प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, तो हो जाएगा देश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ऑप्शन है गंगा नदी, गोदावरी, गोदावरी नदी, सतलज या फिर सिंधु। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गंगा नदी, जो सबसे लंबी नदी है भारत देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पेरिस किस नदी के किनारे अवस्थित है? जो पेरिस है वो किस नदी के किनारे है? तो ऑप्शन है टेम्स, सीन, सिप्री या फिर इरावती। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सीन नदी। सीन नदी पे जो है पेरिस वो स्थित है। टेम्स की बात करते हैं तो टेम्स पे जो है वो लंदन शहर जो स्थित है वो टेम्स नदी पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, ये क्वेश्चन एक बार और पूछा गया था, रोवर्स कप किससे संबंधित है? तो जो रोवर्स कप है वॉलीबॉल, हॉकी, फुटबॉल या फिर क्रिकेट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रोवर्स कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। ठीक है, रोवर्स कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पे बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 97। तो ये है डब्लू डब्लू से शुरू होने वाला पता किससे संबंध रखता है, यानी कि जो डब्लू डब्लू से शुरू होता है वो किस चीज़ से संबंध रखता है? तो ऑप्शन है मॉडेम, इंटरनेट, वेबसाइट या फिर टेलीफोन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वेबसाइट, क्योंकि डब्लू डब्लू डॉट के बाद ही कोई वेबसाइट का जो यूआरएल होता है या एड्रेस होता है वो शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पे बात कर लेते हैं। गाइस यहाँ पे देखिए वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? तो वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? ऑप्शन है राम मोहन राय या फिर केशव चंद्र सेन, स्वामी चंद दयानंद सरस्वती या फिर मदन मोहन मालवीय। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती, जिन्होंने आर्य समाज की भी स्थापना करी थी। ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पे बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 99, एक रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो इसका जो ऑप्शन है वित्तीय सचिव, भारत सरकार, गवर्नर का, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जल्दी से आप बताइए। तो ये हो जाएगा भारत के वित्तीय सचिव का इस पे साइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो ऑप्शन है केरल, कश्मीर, असम, उत्तराखंड। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तराखंड, क्योंकि उत्तराखंड को फूलों की घाटी के नाम से भी जाना जाता है। तो गाइस यहाँ पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपसे रिलेटेड हैं सर साइंस से। तो यहाँ पर वो ऑप्शन है हवा, इसमें भरना है क्या होती है? तो वेट सहित होती है, यानी कि हैज़ वेट, भार सहित होती है, निर्वात में होती है, भार रहित होती है, या फिर नन ऑफ this. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हैज़ वेट, यानी कि जो हवा होती है वो भार सहित होती है, हवा का भी भार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो सोडियम का रासायनिक चिन्ह क्या है? सोडियम का रासायनिक चिन्ह क्या है? ये हो जाएगा सोडियम एन ए, यानी कि एक क्वेश्चन जो होता है सोडियम का रासायनिक चिन्ह उसका एन ए से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात कर लेते हैं तो क्वेश्चन है रुधिर में पाए जाने वाली लाल रक्त कणिकाओं में उपस्थित पिगमेंट कहलाते हैं, यानी कि जो रुधिर में ब्लड जो होता है पाए जाने वाली लाल रक्त कणिकाओं में उपस्थित पिगमेंट को क्या कहते हैं? कैरोटीन, जेथोफिल, हीमोग्लोबिन या फिर एथोसाइनिन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र है ये आपको बताना है, कैल्शियम ओ एच होल ट्वाइस और कैल्शियम सी एल टू और यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ए होल ट्वाइस ओ एच, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं तो हो जाएगा main constituent of tobacco is, तंबाकू का मुख्य घटक क्या है? ऑप्शन है मॉर्फिन, निकोटीन, एस्पिरिन। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निकोटीन, यानी कि जो निकोटीन जो होता है वो तंबाकू का मुख्य घटक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो एक माइक्रॉन में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं? तो एक माइक्रॉन में आपको बताना है कि कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं। जल्दी से इसका आंसर बता। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी कि ten to the power four जो होता है वो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, angular momentum has same dimension as, कोणीय संवेगन जो होते हैं उसकी विमाएँ इनमें से किसके एक के समान होती हैं? तो इसका जो ऑप्शन है कार्य के, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो होता है, या फिर राइबर्ग कांस्टेंट के, या फिर प्लैंक कांस्टेंट के। तो गाइस ये क्वेश्चन हम आपके लिए छोड़े दे रहे हैं, यानी कि ये क्वेश्चन आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि इसका जो राइट आंसर क्या होगा, यानी कि angular momentum has same dimension as. तो इसका जो ऑप्शन है वह gravitation constant, Rydberg constant, Planck constant. तो इसका क्वेश्चन जो है आपको आंसर यहाँ पे कमेंट में बताना है। तो गाइस आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो गाइस अगर आपको लगता है कि ये हाँ ठीक था प्रैक्टिस सेट, या फिर तो बहुत ही ईजी हो गया, या फिर मॉडरेट था, या किस तरीके से भी आपको कोई भी अगर आपके यहाँ पे क्वेरी है या कोई भी फीडबैक देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। और ऐसे ही वीडियोज़ यहाँ पर आपको मिलती रहेंगी, चाहे आप डीआरडीओ की प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है, चाहे आप सीसीआरएस की कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि दोनों के लिए यहाँ पर आपका जो जीएस का पोर्शन रहता है वो लगभग सेम रहता है, क्योंकि जीएस जो है हर कहीं में कहीं से भी पूछी जा सकती है। तो गाइस ये था वीडियो आपके लिए। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दें, और अगर वीडियो पसंद नहीं आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.